नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent_Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। उसके बाद बात करेंगे बाजार में एक ऐसे इंस्ट्रूमेंट की जहां पर आप पैसा लगाओगे तो 99% चांसेस हैं कि आपका कभी लॉस नहीं होगा। जी हां, हम ऐसे ही इंस्ट्रूमेंट की यहां पर बात करेंगे। आपको पता है कि बाजार इस वक्त ऑल टाइम हाइज पे है और आपको ऐसे वक्त पे सेफ इंस्ट्रूमेंट में पैसा लगाना ज़्यादा बेटर समझना चाहिए अपने आप से। तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने पैसे को एक समय इकट्ठा कीजिए और उसको मेरे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दीजिए और ये हो जाएगा आपके लिए सबसे सेफ इंस्ट्रूमेंट, क्योंकि उसका मैं बहुत ही अच्छा उपयोग करने वाला हूँ। नीचे मैं अपने बैंक अकाउंट दे दे रहा हूँ, आप उसमें ट्रांसफ़र कर दीजिएगा। कैसा लगा मजाक मेरा छोटा सा था, खैर आगे बढ़ते हैं। अभी जो मैंने आपसे बात कही यही आपका क्रक्स है, यानी कि आप अपना जो आपका पैसा है, जो आपके पास आइडल पैसा पड़ा हुआ है आपके ट्रेडिंग अकाउंट में, आपके अकाउंट में जहाँ पर भी आपका अकाउंट होगा, उस आइडल पैसे को आप किसी को उधार दे दीजिए। हो सकेगा मुझे उधार दे दीजिए, आपको लग रहा होगा मैं मजाक कर रहा हूँ, मजाक नहीं कर रहा हूँ। खैर आगे बढ़ते हैं। अब ये आप पैसा किसी को उधार कैसे दे सकते हो? पहला चांस है, पहला केस यही हो सकता है कि आप अपने आसपास लोगों को उधार दे सकते हो या फिर आप किसी का सहारा ले सकते हो। और यही सहारा आपको मिलेगा कहाँ से? सहारा मिलेगा आपको LIQUID FUN से। मैं अच्छे अच्छे LIQUID FUN आपको दूंगा, समझाऊंगा ये LIQUID FUN क्या करते हैं और फिर आपको सारी बातें जिससे क्लियर हो जाएं। क्योंकि बाजार ऑल टाइम हाइज पे है, इसलिए यहाँ पर बाजार में इन्वेस्टिंग करना खतरों से खाली नहीं है। इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ अगर आपको स्विंग ट्रेड करना है तो 20 से 25% पैसा अपना रहने दीजिए, 75% पैसा जो है अपना कहाँ पर डाल दीजिए, LIQUID FUN में। पहले समझ लीजिएगा क्या होता है। अगर आपको इंट्राडे करना है 10% पैसा रखिए अपने ट्रेडिंग अकाउंट में, 90% डाल दीजिए कहाँ पर, LIQUID FUN में, जिससे कि आप उसको सही समय पे इन्वेस्टिंग में उपयोग कर पाओ। चलिए LIQUID FUN क्या होते हैं उसको समझ लेते हैं। बहुत आसान भाषा में मैं आपको समझा दूंगा। होता क्या है कि आ, आप किसी को या तो अपना पैसा दे देते तो वो उससे आप कुछ मतलब ब्याज लेते हो ना, वही काम करती हैं कंपनियां आपके लिए। बड़ी बड़ी कंपनियां, बड़ी बड़ी एसेट मैनेजमेंट कंपनियां, वो अपना LIQUID FUN खोल के बैठे हुए हैं। लिक्विड का मतलब ऐसी चीज़ जहां पर मतलब तरलता रहे, जब मन हो डाल दीजिए, जब मन हो निकाल लीजिए। और इससे सबसे बढ़िया फ़ायदा क्या है कि हम अपने पैसे को मतलब अपने सामने बढ़ता हुआ देखेंगे और जब हमारा मन होगा हम उसको निकाल भी सकते हैं। और इसका चार्ट कैसे होता है LIQUID FUN का, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। लेकिन सबसे पहले कुछ LIQUID FUNDS के नाम आपके सामने रखूंगा। इनमें से मैं बताऊंगा मेरा पैसा कहाँ पर लगा हुआ है और मुझे पर्सनली पसंद कौन-कौन से हैं, सब कुछ आपको बताऊंगा। LIQUID FUN मैंने आपको समझा दिया क्या होते हैं, लेकिन थोड़ा सा आप पीछे चलिएगा और समझिएगा LIQUID FUN किसी को कैसे पैसा दे देते हैं। ये एएमसी हो गई, ध्यान से समझिएगा बात को, ये एएमसी हो गई, ये हम लोग हो गए। और ये जो मैं ड्राइंग बना रहा हूँ इसके लिए आपको वीडियो लाइक करना है। अगर आप नहीं लाइक करोगे तो आपको मेरी ड्राइंग पसंद नहीं आई। देखिए मैंने इसको 3 बाल और एक दो कान भी इसको दिए हैं, नाक भी दे दिया और मुंह भी दे दिया है, ठीक है। चलिए आप इसके लिए लाइक करिए। अभी समझिए, हम एसेट मैनेजमेंट कंपनी के पास जाते हैं जो कि आईसीआईसीआई है, कोटक है, आदित्य बिरला है, निपॉन इंडिया है, एक्सिस है, आईसी, आईसीआईसीआई के दो तीन मतलब कंपनियां अलग-अलग रखती हैं। आपके सामने यूटीआई है, एलएनटी है, इतना समझ लीजिए ये अलग-अलग कंपनियां हैं। यही क्या कहलाती हैं, एएमसी। ये हम और आप लोग हैं, ये बताइएगा ये मैं हूं या आप लोग में से कौन है। वैसे इसकी शक्ल थोड़ी-थोड़ी मुझसे मैच कर रही है, आप लोगों में से कुछ लोग बोलते हैं फ़ोटो दिखाइए, तो थोड़ी-थोड़ी मैच कर रही है हमसे। खैर मजाक कर रहा हूँ मैं, लेकिन वीडियो बहुत ही सीरियस मुद्दे पर है।
क्योंकि ये जो वीडियो है ना, यहाँ पर हमें नुकसान नहीं होगा, इसलिए मैं बहुत ही हल्के माहौल में हूँ, आपको चीज़ें सिखा भी रहा हूँ और जिससे आपको समझदारी बनी रहे और आप थोड़ा हंसी भी दिखाते रहो, दांत आपका दिखना चाहिए। हमने एसेट मैनेजमेंट कंपनी से संपर्क किया, बोला भैया हमारे पास पैसा है, ये ले लो, एक लाख रुपए हम आपको दे रहे हैं, इसको आप लीजिए, हम जैसे ही मांगने आए हमें चुपचाप दे दीजिएगा। अब आप इस पैसे को किसी को उधार दे दीजिए अगर आपको देना हो तो। तो ये 91 डेज़ के बॉन्ड्स को आ, मतलब आ, मतलब ये जो है कहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं, जो 91 डेज़ के बॉन्ड्स होते हैं, और ये सबसे सेफ माने जाते हैं। और सबसे सेफ क्यों, मैंने आपसे शुरुआत में एक बात कही थी कि 99% केसेस में आपको लॉस नहीं देंगे, थंबनेल पे भी आपको यही लिखा हुआ मिलेगा। इसका मतलब क्या है, 1% केसेस में कुछ दिक्कतें आ जाती हैं जिनको ये पैसा उधार देते हैं। अब ए एम सीज क्या करेंगी, आ, आ, आपके लिए क्लाइंट्स ढूंढेंगी जिनको पैसे की ज़रूरत होगी, वो आपको उसके बदले में एक इंटरेस्ट रेट देंगे। अब वो इंटरेस्ट क्यों देंगे आपको, क्योंकि वो बैंक गए और उनको वहाँ पर कुछ दिक्कतें आ रही हैं, वो बैंक से नहीं पास करा पा रहे हैं, या उनको बहुत जल्दबाजी में चीज़ें चाहिए, पैसा चाहिए, तो वो इन एसेट मैनेजमेंट कंपनियों से संपर्क करते हैं। उनको बड़े बड़े अमाउंट चाहिए होते हैं तो एसेट मैनेजमेंट कंपनियों के पास हमारा पैसा होता है, ये कंपनियाँ एसेट मैनेजमेंट कंपनियां उनको ये पैसा देती हैं, वो उसके बदले में ब्याज देते हैं। अब इसके बीच में हमारे पास क्या कहीं रिस्क है? रिस्क जो है वो नील नील नहीं कह सकते, मतलब जीरो रिस्क नहीं है। रिस्क तो है, वन परसेंट केसेस में रिस्क है। और रिस्क ऐसा नहीं कि आपका पैसा डूब जाएगा, रिस्क इस चीज़ का है कि हो सकता है कि एक दो दिन आपका पैसा वहीं का वहीं रह जाए या फिर थोड़ा सा नीचे जाए। थोड़ा सा का मतलब ये नहीं कि आधा परसेंट, एक percent, zero point zero two या zero point zero four percent आपका पैसा नीचे जा सकता है। यानी कि सौ रुपये, मतलब एक लाख रुपए पे आपके चालीस पचास साठ रुपए का नुकसान भी आपको झेलना पड़ सकता है। लेकिन ये नुकसान जो होगा बहुत ज़्यादा छोटे टाइम फ्रेम में होगा। पाँच से छः दिन के लिए अगर आप लगाते हो तो हो सकता है कि आप जितना पैसा लगाए उतना ही रह गया। लेकिन अगर आप थोड़ा सा लंबा सोच रहे हो तो मैं आपको रिटर्न भी दिखाऊंगा। रिटर्न इनका एफडी जो होती है, एफडी क्लोज टू उसी के बराबर होता है, यानी कि आप, आपने अगर एक साल की एफडी कराई है और आपने LIQUID FUN लिया है तो आपको क्लोज टू उसी के बराबर रिटर्न मिलने वाला है। ठीक, तो आपको एक एडवांटेज यहाँ पर एडेड एडवांटेज, सबसे पहला जो एडवांटेज मिलता है वो ये कि एफडी आप मिनिमम सात दिन की या पंद्रह दिन की या इससे ज़्यादा ही करा सकते हो, लेकिन LIQUID FUN में आप एक दिन के लिए भी पैसा रख सकते हो, दो दिन के लिए भी पैसा रख सकते हो। एफडी में डिसएडवांटेज क्या है कि यहाँ पर जितनी आ, मतलब एक साल या दो साल का जब आप एफडी लोगे तभी आपको ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। लेकिन अगर आप LIQUID FUN लेते हो तो एक दिन का लो या एक साल का लो या दस साल का लो, आपको एग्जैक्टली वही रिटर्न मिलेगा जो मतलब सबको मिल रहा है। मतलब कि रिटर्न में यहाँ पर कोई ऐसा मतलब अलग-अलग नहीं रखा गया है, सबको एक बराबर रिटर्न मिलता है। ठीक, अब आप समझ गए बात को। और ये रिटर्न ऐसे मतलब डेली बेसिस पे ऐसे आपको मिलता रहता है। इसका मतलब ये है कि आज आपने एएमसी को पैसे दिए, कल आपको पैसे की ज़रूरत है तो अगले दिन आपको ब्याज मिल जाएगी, उस पर आप चुपचाप ब्याज लेकर निकल जाइए। अभी एएमसी से हम संपर्क कैसे कर सकते हैं, कौन से प्लान मुझे पसंद है, वो मैं आपको पहले बता देता हूँ और फिर आपको मैं बताऊंगा इसमें पैसा लगाने की रणनीति। आपकी यहाँ पर भी रणनीति काम आनी चाहिए, क्योंकि हर जगह आपका पैसा है, बहुत हार्ड अर्न मनी है, तो उसको आपको उसको सुरक्षित रखना आपकी पहली जिम्मेदारी है। क्योंकि मैं आपसे कहता हूँ, पहली चीज़, अगर डेट फंड में आपको कुछ लेना ही है, बहुत से लोग डेट फंड में पैसा लगाते हैं, तो सिर्फ और सिर्फ लिक्विड लीजिएगा, वरना आप अपना पैसा अपने बैंक खाते में रखिए। ठीक, अभी लिक्विड में मेरे पास ये दो प्लान पर्सनली हैं, ICICI Pru money market fund, ठीक, और दूसरा कोटक मनी मार्केट ग्रोथ। हम कोटक का आपको चार्ट दिखा देते हैं जिससे कि आपको समझ में आ जाए क्या चीज़ें हैं। तो इसका पूरा साभार इस चार्ट का पूरा गूगल इंडिया को जाता है, गूगल डॉट को डॉट इन को। तो चलिए यहाँ पर देखिएगा, चौंतीस सौ उनचालीस रुपये अभी इसका प्राइस चल रहा है। अगर आपको लेना हो आप इसको ले सकते हो। कहाँ पर ले सकते हो ये भी समझ लीजिएगा, मैं आपको ये समझा देता हूँ। ऑप्शंस होते हैं आपके ब्रोकर्स के पास भी, जितने भी ब्रोकर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आपको लिंक नीचे जिनका भी मिलता है, आप हमारे साथ जुड़ने के लिए जिनके साथ अकाउंट खोलते हो, उन सब के पास ये सुविधा है कि वो आपको म्यूचुअल फंड प्रोवाइड करते हैं। मतलब आप वहाँ से म्यूचुअल फंड में बिल्कुल फ्री में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। जैसे कि ज़ेरोधा के पास कॉइन है, UPSTOX के पास अपना प्लेटफॉर्म है, ढेर सारे प्लेटफॉर्म हैं, आप वहाँ पर भी जाकर कर सकते हो। लेकिन मैं ये चीज़ आपको रिकमेंड नहीं करता। एक बार के लिए आप ये चूज़ कर सकते हो अगर, अगर आपका पोर्टफोलियो पचास हज़ार या उससे ऊपर का है। लेकिन अगर इससे छोटा है आपका पोर्टफोलियो, आप डायरेक्ट एएमसी की वेबसाइट खोलिए, वहाँ पर इन्वेस्टमेंट कीजिए। क्योंकि आपको क्या होगा, जब आप अपने ब्रोकर के थ्रू लगाओगे तो वो आपका जो LIQUID FUN है वो डीमैट में चला जाएगा, और डीमैट में जाने के बाद क्या होगा, वहाँ पर आपको डीपी चार्जेस देने पड़ेंगे। और इसी को इग्नोर करने के लिए आप डायरेक्ट एएमसीज के थ्रू अप्लाई कीजिए। मैं पर्सनली ये रूट नहीं अपनाता हूँ, मैं डायरेक्टली एएमसी के थ्रू ही अपने पैसे को डालता हूँ। कहाँ पर? LIQUID FUN में। आप समझ गए। अब इनमें से बताऊंगा आपको किसमें डालना चाहिए, कौन सा अच्छा है। पहले मैंने आपको बता दिया है, डिस्क्लेमर भी दे दिया है कि इसमें खैर डिस्क्लेमर की ज़रूरत नहीं है, रिस्क बहुत कम होता है, लेकिन फिर भी मैं आपको डिस्क्लेमर दे रहा हूँ कि मेरा पैसा ICICI Pru money market fund में लगा हुआ है और कोटक मनी मार्केट ग्रोथ में लगा हुआ है। और सारे के सारे मैंने जो प्लान लिए हैं वो डायरेक्ट लिए हैं, मेरे पास कोई रेगुलर प्लान नहीं है। यहाँ पर रेगुलर दिख रहा होगा तो इतना मत समझिएगा कि मैं रेगुलर प्लान लूँगा। खैर आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको चार्ट दिखाना चाहता हूँ वापस। कोटक मनी मार्केट ग्रोथ का चार्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ। चार्ट बिल्कुल देख रहे हैं कितना बढ़िया चलता है, एकदम बढ़िया। हमारी हाँ मतलब ऐसा चार्ट हम स्टॉक मार्केट में देखना चाहते हैं, खैर यहाँ पर मिलता नहीं है। आप देख सकते हो बढ़िया इसने रिटर्न दिया हुआ है, और ये जो रिटर्न होगा क्लोज टू एफडी होगा, यहाँ पर कुछ कहने की जरूरत नहीं है। आपको मैंने चार्ट इसलिए दिखाया कि आपको कॉन्फिडेंस आ जाए कि हाँ 99% केसेस में आपको ये जो फंड्स हैं ये लॉस नहीं देते हैं। चलिए इसको मिनिमाइज करते हैं, हम वापस आ जाते हैं। थोड़ी सी मन कर रहा था सफाई कर लें, बाकी हमें मन नहीं कर रहा है कि अभी सफाई कर लें, शुरुआत में कर रहा था लेकिन अभी नहीं कर रहा है। एक पार्ट टू भी अगर बना, बना देंगे आप लोग, इसके नीचे अगर कोई LIQUID FUN से मुझे पता है कि ढेर सारी क्वेरीज आएंगी, आप लोग सवाल पूछिएगा, जो भी चीज़ नहीं समझ में आती है LIQUID FUN से रिलेटेड नीचे कमेंट करके पूछिएगा। एक पार्ट टू भी बनाऊंगा, उसमें मैं आपके सारे सवालों का जवाब दूंगा, कमेंट को चूज कर करके जवाब दूंगा, जिससे आपकी सारी जो भी कन्फ्यूजन है वो मैं दूर कर सकूँ। अभी मुझे प-, पसंद कौन कौन से हैं वो आप समझ गए होंगे, इनमें मेरा पैसा लगा हुआ है, लेकिन मुझे इनमें से भी बहुत पसंद है। जैसे कि एक्सिस मुझे बहुत पसंद है, ठीक, एक्सिस वाला पसंद है। एक को यहाँ पर नाम नहीं लिखा हुआ है, लेकिन डीएसपी का जो लिक्विडिटी फंड है ये भी मुझे बहुत पसंद है। और आजकल बहुत से म्यूचुअल फंड वाले आपको LIQUID FUN में इंस्टेंट रिडम्पशन की, अ, फैसिलिटी दे रहे हैं। ये मुझे बहुत अच्छी लगती है और ये फैसिलिटी आप तब उपयोग कर पाओगे जब आप डायरेक्ट एएमसी के थ्रू अप्लाई करोगे। तो यही मैं चाहता हूँ कि आप एएमसी के थ्रू ही म्यूचुअल फंड लीजिए। कौन सा? LIQUID FUN। LIQUID FUN आप डायरेक्ट एएमसी के थ्रू लीजिए। और मैं आपको बता रहा हूँ अपना एक्सपीरियंस कि पचास हज़ार या उससे कम अमाउंट अगर आपको, अ, विड्रॉल करना हो तो तुरंत विड्रॉल कीजिए, तुरंत आपके खाते में आता है, मतलब दो मिनट भी नहीं लगते हैं। जैसे कि आप यूपीआई ट्रांसफ़र करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके का ट्रांसफ़र होता है, आपके खाते में तुरंत पैसा आता है। अगर आपको सख्त ज़रूरत है आप अपने पैसे को निकाल लीजिए। सोचिए एफडी जितना रिटर्न मिल रहा है और जो लिक्विडिटी मिल रही है वो कमाल की मिल रही है, इसीलिए इन फंड्स को LIQUID FUNDS कहा जाता है। लेकिन अब आती है सबसे इंपॉर्टेंट बात कि हमको क्या यहाँ पर कोई रिस्क नहीं है, बिल्कुल हम आंख बंद करके पैसा लगा सकते हैं? जी नहीं, यहाँ पर भी रिस्क इन्वॉल्व है। भले ही रिस्क जो है वो रिस्क जो है वो लोवेस्ट है, लेकिन रिस्क तो है। रिस्क किस बात का? आपके पैसे के डूब जाने का नहीं, जो सामने वाला बंदा जिसको इन एसेट मैनेजमेंट कंपनियों ने अपना पैसा दिया है वो हो सकता है फ्रॉड ना करे, क्योंकि यहाँ पर फ्रॉड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम है, और हो भी गया तो थोड़ा सा सुरक्षित भी होता है, मतलब बहुत सारी चीज़ें होती हैं। बस इतना समझिए, सबसे ज़्यादा सेफेस्ट अगर कुछ अवेलेबल है म्यूचुअल फंड्स में तो ये ही है। लेकिन यहाँ पर जो रिस्क है वो ये है कि सामने वाले बंदे को कोई दिक्कत आ गई, कुछ उसके ऊपर केसेस चल गए, कुछ भी हो गया, आप समझ लीजिए कि कोई अनफॉरसीन इवेंट हो गया, उसके ऊपर भूकंप आ गया, तूफान आ गया, उसको, अ, कोरोना हो गया, भगवान करें किसी को ना हो, मतलब उसको डायनासोर आके धमकी देकर चला गया या कुछ भी ऐसा हो जाता है उसके साथ, तो एसेट मैनेजमेंट कंपनियां समय से अप-, आपका पैसा नहीं पाएंगी। तो यहाँ पर आपके सामने रिस्क ये आता है कि वो आपको कुछ दिन के लिए रिटर्न नहीं दे सकती हैं, या कुछ दिन हो सकता है आपको नेगेटिव रिटर्न में भी वो रख दें, क्योंकि उनके जो खर्चे होते हैं वो तो अपने खर्चे लेंगे। एसेट मैनेजमेंट कंपनियाँ जिनको सैलरी देनी होगी उनको तो देना ही पड़ेगा, आपके जो कॉस्ट है वो उन सबको तो आपके पैसे में से काटेंगे ही, ऊपर से आपको वहाँ से रिटर्न नहीं मिल रहा है, इसीलिए यहाँ पर जो, आ, नेग-, रिटर्न आएगा वो छोटा सा नेगेटिव में चला जाएगा। इसी, यही रिस्क है यहाँ पर आपके पास, और इसी रिस्क को मिटिगेट करने के लिए, कम करने के लिए मैं आपसे कहूँगा कि आपके पास अगर, आ, मतलब मैं तो पर्सनली दो या तीन प्लान ही चूज करता हूँ। जैसे डीएसपी लिक्विडिटी फंड में मेरा पैसा लगा हुआ था, लेकिन अभी इसमें नहीं है, मैंने यहाँ से विड्रॉल कर लिया है। लेकिन आईसीआईसीआई और कोटक में अभी मेरा पैसा है, तो मैंने तीन चूज किया था। आप भी मिनिमम तीन चूज करो। आपके पास एक लाख है तो तैंतीस तैंतीस हज़ार डाल सकते हो तीनों में, क्योंकि हो सकता है कि वो जिसको दिए हो वहाँ पर कोई दिक्कत ना आए। ऐसा करके आप पहले तो यहाँ पर डाइवर्सिफिकेशन भी कर ले रहे हो, लेकिन अगर आपके पास बड़ा पोर्टफोलियो है तो कोशिश कीजिएगा चार पाँच में ले लो, क्योंकि, अ, डायरेक्ट एएमसीज में अप्लाई करना भी थोड़ा सा मतलब हेक्टिक हो जाएगा। लेकिन मैं आपसे कहता हूं, अगर आपके, आप, आपको अपने पैसे से प्यार है, उसको सुरक्षित रखना चाहते हो, इतना काम आपको ज़रूर करना चाहिए। 99% केसेस में बहुत, मतलब आप चार्ट देख लेंगे, खुद आपको समझ में आ जाएगा ये चार्ट आपसे क्या कहना चाहता है, और, आ, रियलिटी सारी आपके सामने रहेगी कि ये चार्ट आपसे क्या कहना चाहता है। ये चार्ट कहना चाहता है कि भैया जब आपको लगे कि मार्केट में रिस्क है तो आप हमें पैसा अपना दे दीजिए, हम आपका पैसा सुरक्षित रखेंगे, दूसरों को आपका पैसा उपयोग करने के लिए भी देंगे और वो आपको उसके बदले में ब्याज भी देंगे। तो ढेर सारे एडवांटेजेस आपको यहाँ पर मिल गए। अब कोई एक बंदा यहाँ पर, क्या मुझे आप कोई डिसएडवांटेज बता सकते हो LIQUID FUN का? देखते हैं कि कोई तो है जो नीचे डिसएडवांटेज लिख कर बताता है कि क्या कुछ डिसएडवांटेज है LIQUID FUN का। आप बताइएगा, मुझे अच्छा लगेगा। I hope मैंने आपको ढेर सारी चीज़ें समझा दी। मैं आपको बता देता हूँ कि आपको कौन से प्लान्स चूज कर लेने चाहिए। आप कोटक का मनी मार्केट चूज कर सकते हो। देखो हाँ, एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर भी रिटर्न जो है ना वो थोड़ा अलग-अलग होता है। मतलब कोई कंपनी ज़्यादा अच्छा रिटर्न दे रही होगी, कोई कंपनी कम अच्छा रिटर्न दे रही होगी। इसीलिए मैं आपसे यहाँ पर कुछ बातें और कर लेता हूँ जाते जाते। पहली चीज़ आप देख लीजिएगा ए यू एम इन लोगों के पास कितना है। और मैं पर्सनली एच डी एफ सी यहाँ पर, अ, नहीं सिलेक्टेड है। एच डी एफ सी वाले के पास सब, मतलब H D F C LIQUID FUN के पास सबसे ज़्यादा ए यू एम ई एम है, मतलब वो सबसे ज़्यादा पैसा मैनेज करते हैं, सबसे ज़्यादा पैसा लोगों को उधार देते हैं, लोगों को सबसे ज़्यादा ट्रस्ट कहाँ पर है, H D F C A M C पर, और इसीलिए लोग उनको पैसा देते हैं। तो अगर आपको बिल्कुल सेफ खेलना है तो आप H D F C A M C का LIQUID FUN लीजिएगा, थोड़ा सा ज़्यादा रिटर्न चाहिए। और यहाँ मैं आपसे यही कहूँगा, यहाँ पर ज़्यादा और कम के चक्कर में मत पड़िएगा। जो कंपनी के ऊपर आपको ट्रस्ट हो, एक्सिस के ऊपर, आई सी आई सी आई के ऊपर, डी एस पी के ऊपर, एल एन टी के ऊपर, कोटक के ऊपर, जहाँ पर भी आपको ट्रस्ट हो आप वहाँ पर डालिए। बस कोशिश यही कीजिएगा कि अलग-अलग फंड्स को चूज कीजिए। यहाँ पर जो रिस्क है उसको आप, अ, ए एम पी की वेबसाइट से या फिर जो आपका ए एम सी आपको मतलब देता है ना कि योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें, उनको ज़रूर ध्यान से पढ़ लीजिएगा कि वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। जैसे कि अभी कुछ LIQUID FUNDS ऐसे हैं जो आपको सात दिन का लॉक इन लगाते हैं, मतलब सात दिन अगर आप पैसा नहीं निकालोगे तो उसके बाद आपको कोई, आपसे वो कोई चार्जेस नहीं लेंगे। लेकिन अगर आप सा-, पैसा लगाए और सात दिन से पहले आप निकालने के लिए उनसे बोले तो आपके ऊपर एक छोटा सा अमाउंट पेनाल्टी के रूप में लगाएँगे। बहुत छोटा अमाउंट होता है, लेकिन फिर भी जि-, जिनकी, उम, साइज मतलब पोर्टफोलियो की वो छोटी है उनको थोड़ा सा फ़र्क पड़ सकता है। बाकी वो जो वैल्यू होती है बहुत छोटी होती है, लेकिन फिर भी ये नया नियम चालू हुआ है, पहले ऐसा नियम नहीं था। तो ये सब चीज़ें आपको ज़रूर पढ़ लेनी चाहिए और डिसएडवांटेज बताइएगा। और शुरुआत में जो मैंने बोला ना कि आ-, आप लोगों को क्या करना चाहिए, पैसा जो है वो मेरे खाते में ट्रांसफ़र कर देना चाहिए, जिससे कि मैं आपके पैसे को दूसरों को उधार मार सकूं। खैर अगर कोई ऐसा करता है तो हम पैसा वापस नहीं करेंगे, क्योंकि हम कोई ए एम सी नहीं है। ठीक, आप बात समझ गए होंगे। चलिए, आपको कैसी लगी वीडियो ये बताइएगा। अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आई तो नीचे कमेंट करके पूछिएगा। हम मिलेंगे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में। और इस वीडियो में कुछ बातें मैंने ऐसी कही हैं जिससे आपके दिल को चोट पहुंच सकती है, तो उसके लिए मैं माफ़ी मांग रहा हूं आपसे। मैं आपसे कोई पैसे की रिक्वेस्ट कर रहा हूं तो वो छोटा-छोटा मजाक है। I hope आप समझोगे। मिलेंगे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में, तब तक के लिए हंसते खेलते रहिए यार। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत आभार, धन्यवाद।